Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi Maths Classes. इस वीडियो में हम करेंगे सेकंड क्वेश्चन, और ये सेकंड क्वेश्चन किसका है, जो आपका चैप्टर 9 है लाइन सेगमेंट्स क्लास सिक्स में। उसका हमने ये जो स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन में आपके वर्कशीट 1 से पहले कुछ क्वेश्चन है पेज नंबर 147 पर, इसका क्वेश्चन 1 मैंने आपको ये अभी करवाया था इससे पहले वाले वीडियो में। अब हम करेंगे इसका क्वेश्चन नंबर 2। ठीक है, इसमें देखो क्या है, you are given 4 points, आपको 4 पॉइंट्स दिए हुए हैं। देखो पी क्यू आर और एस। ठीक है, ज्वाइन देम इन पेयर्स, आपको इनको क्या है पेयर्स में ज्वाइन करना है। पेयर का मतलब होता है कोई भी दो उठाओ और उनको ज्वाइन कर दो, मीन्स मिला दो। How many line segments do you get, अब फिर आपको देखना है कि आपको कितने लाइन सेगमेंट्स मिले हैं, 5 मिले हैं, 6 7 8, जितने भी हम आपको बताने पड़ेंगे। नेम ऑल ऑफ देम, और उसके बाद आपको उनके नेम लिखने पड़ेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर ये आपको पॉइंट्स दिख रहे हैं, मैं यहाँ लिख देती हूँ लाइन सेगमेंट्स। लाइन सेगमेंट्स जो भी हम हमें पता चलेगा वो सारे लाइन सेगमेंट्स हम यहाँ पर लिखते जाएँगे। अब ये क्वेश्चन करने के लिए देखो आपको क्या पेंसिल और स्केल की यूज़ का यूज़ करना पड़ेगा। एक चीज़ और है, ये डिपेंड करता है कि आपके मैम, मैम या सर जो भी हैं आपको वो क्वेश्चन कैसे करवाएँगे। अगर वो बोलते हैं कि आपको ये नोटबुक पर पहले बनाना है और फिर आपको वहीं पर करना है, वो, वो उनके ऊपर डिपेंड है। अदरवाइज तो ये जो क्वेश्चन है ये आप इसको बुक पर भी कर सकते हो। ठीक है, अ, लेकिन जैसा देखो वो डिपेंड करता है कि किस स्कूल में जो टीचर हैं वो मे बी वो बोलें कि आप बुक पे करो, या फिर कोई टीचर है वो ये बोल सकते कि नहीं बुक को ख़राब मत करो, आप अपने नोटबुक पर लिख कर वहाँ पर करो। वो डिपेंड करता है, जैसे भी आपके टीचर आपको इंस्ट्रक्शन देंगे आपको वैसा ही करना है। ठीक है, आप अपने मन से ना करें, जो भी आपका टीचर बोलेगा आप वैसे करें। मेरी वीडियो से आप सिर्फ हेल्प ले सकते हैं कि हाँ मीन्स कोई ऐसा हो कि अगर कोई आपका कोई टॉपिक छूट गया हो वहाँ पर, थोड़ा बहुत अगर कहीं कमी रह गई हो, तो आप वो ये वीडियोस देखकर आप उसको कवर कर सकते हैं। तो यहाँ हम अपना क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। <clears throat> हमारे पास 4 पॉइंट्स हैं पी क्यू आर और एस। अब हमें लाइन सेगमेंट्स ज्वाइन करने हैं। ठीक है, अब आप देखो पॉइंट्स के नाम लिखो यहाँ, पी क्यू आर और एस। ठीक है, ये आपके पास पॉइंट है। तो हम कौन से पॉइंट से स्टार्ट करेंगे, पी से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, अब आप ये देखो ये 4 फ्रेंड है पी क्यू आर एस। ठीक है, पी क्यू के घर जा सकता है। ठीक है, तो मीन्स एक, एक रास्ता मुझे यहाँ से मिल जाएगा पी क्यू, अभी दिखाती हूँ मैं आपको, एक रास्ता मुझे यहाँ से मिल जाएगा पी क्यू। तो ये क्या है, एक लाइन सेगमेंट है, क्योंकि हमें पता है लाइन सेगमेंट क्या होता है, ये क्या होता है portion of a line having 2 end points, इसमें 2 एंड पॉइंट्स होने चाहिए। मीन्स जहाँ लाइन सेगमेंट एक ऐसे पाथ होता है जिसमें लास्ट में 2 डॉट हो, एरो ना बने हो। तो पहला हमारा आ गया है पी क्यू।
ठीक है? नेक्स्ट है हमारे पास पी और कहाँ जा सकता है? पी अपने फ्रेंड are के घर भी जा सकता है, ठीक है? पी जो है वो अपने फ्रेंड are के घर जा सकते हैं तो मैंने मिला दिया पी आर, ठीक है? तो यहाँ हम लिख देते हैं पी आर, ठीक है? नेक्स्ट है हमारे पास ये जो पी है वो अपने फ्रेंड एस के घर भी जा सकता है तो मैंने यहाँ से मिला दिया पी एस, ठीक है? यहाँ से हम नेक्स्ट लिख देंगे पी एस। अब अगर किसी बच्चे को डाउट है, कई बच्चे ये कहते हैं कि मैम कोई ज़रूरी थोड़ी है, देखो जिस टाइम मैं ये ऐसे मिला रही थी, ठीक है, मैंने ये पी पॉइंट था, ये एस पॉइंट था, मैंने ऐसे यहाँ पर स्केल रखा, रूलर रखा, मैंने पी को मिलाया एस से, ठीक है, वही सड़क आई, पी और एस के घर के सामने जो सड़क है वही आई। आप पी से एस के घर चले जाओ तो भी वो वही सड़क रहेगी, एस से पी के घर आ जाओ तो भी वो वही सड़क रहेगी, ठीक है। आप पी से एस के घर जाओ या एस से पी के घर, वो सेम एक ही रास्ता है, उसमें कोई चेंज नहीं होगा। मीन्स अगर आप पी एस लिख देते हो या फिर एस पी लिख देते हो तो वो सेम लाइन सेगमेंट है। इसमें ये नहीं है कि मैम हम, हम मेरे फ्रेंड ने तो एस पी लिखा है, मैंने पी एस लिख दिया तो कोई चेंज नहीं, वो एक ही बात है, ठीक है, दोनों ही ठीक है। तो ये हमारे हो गया। अब आप ये देखो पी से पी के अलावा सिर्फ तीन ही पॉइंट थे, क्यू आर एस, तो तीनों के घर चला गया, पी क्यू, पी आर और पी एस, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट हमारा पॉइंट क्या आता है, क्यू। अब क्यू से देखो कहाँ कहाँ जाया जा सकता है। क्यू से पी के घर जाया जा सकता था, लेकिन वो हम लिख चुके हैं, देखो क्यू पी, ठीक है, क्योंकि मिला हुआ है। क्यू पी लिख, लिखो या ना, दोबारा ऐसे क्यू पी लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि क्यू पी और पी क्यू एक ही बात है और वो लिखा जा चुका है, ठीक है। इसके अलावा ढूंढ लो अगर आप, आप कहीं कुछ और लिख सकते हो तो। क्यू से जाया जा सकता है आर के घर, देखो ऐसे ऐसे क्यू से जाया जा सकता है आर के घर, ठीक है। हम कहाँ गए हैं, क्यू आर, तो हम लिख देते हैं यहाँ पर क्यू आर, ठीक है। नेक्स्ट है, हमने क्यू से स्टार्ट किया ना, क्यू से आर। अब देखो क्यू से पी जा सकते थे, वो भी रास्ता बन चुका है, क्यू से आर जा सकते थे, वो भी रास्ता बन चुका है। अब सिर्फ एक ही यहाँ पर बचा है, क्यू से एस, ठीक है, क्यू से एस, क्योंकि मुझे स्टार्ट क्यू से करना है ना, क्यू से एस, ठीक है। तो ये हमारा आ गया क्यू एस, ठीक है। क्यू से जितने भी रास्ते जा सकते थे, तीन जा सकते थे, क्यू पी, क्यू एस और क्यू आर, तीनों आ चुके हैं, लिख चुके हैं। अब क्यू की भी टर्न आ चुकी है, अब लिखना मुझे आर से, ठीक है। आर से देखो, आर से क्यू पर जा सकते थे, वो पहले से लिखा हुआ है, आर क्यू, आर क्यू, ठीक है। आर से पी पर जा सकते थे, आर पी, वो भी लिखा हुआ है। अब एक बार बचता है मेरे पास आर से एस, ठीक है, आर से एस, ठीक है, तो ये हो जाएगा आर एस। क्लियर है? तो यहाँ से देख लो, ये आपके हो गए हैं लाइन सेगमेंट्स। अब आपको यहाँ बताना है कि ये कितने लाइन सेगमेंट्स हैं। यहाँ देखो आपका जो क्वेश्चन है उसमें लिखा हुआ था how many line segments do you get, आपको कितने लाइन सेगमेंट्स मिले हैं। इसमें से काउंट करोगे कंफ्यूज हो गए, one two three four five six, ऐसे आप कंफ्यूज हो गए। आप इन्हीं को काउंट करो, ये कितने हैं, one two three four five and six, तो कितने हैं, सिक्स लाइन सेगमेंट्स। ठीक है, कितने लाइन सेगमेंट्स मिले हैं आपको यहाँ पर, सिक्स लाइन सेगमेंट्स। ठीक है, इसमें लिखा था जॉइन देम इन पेयर्स, तो हमने ऐसे दो दो लेकर उनको क्या किया है, ऐसे ज्वाइन किया है। ठीक है, इस क्वेश्चन में यहाँ तक इतना ही है। नेक्स्ट हमारा इसमें सिर्फ तीन ही क्वेश्चन है, ये मैं आपको बता देती हूँ। इसमें देखो क्या है, थर्ड आपको दिया हुआ है give three examples of line segments from your environment. आपको एनवायरनमेंट मीन्स आपको आपके आसपास कहीं पर देखना है और फिर आपको उनके मीन्स मुझे एग्जाम्पल सोच के बताने हैं और थ्री एग्जाम्पल्स देने हैं, फर्स्ट, सेकंड और ये थर्ड। ठीक है, यहाँ पर आपको ये बताने हैं। अब आप ये देखो, सबसे पहले तो देखो जैसे ये आपका क्या होगा, स्केल है। ठीक है, अब आप ये देखो कि ये जो स्केल की एक, ये एक साइड है, ठीक है, आपने इस डॉट से स्टार्ट किया, यहाँ पर इस वाले पॉइंट से स्टार्ट किया, ठीक है, आपने इस पॉइंट से यहाँ से जाकर आप यहाँ से सीधा गए हो, यहाँ रुक गए हो, बताओ ये लाइन सेगमेंट बनेगा या नहीं बनेगा। ठीक है, आप यहाँ देखो नेचर में, देखो नेचर में आपको ऐसे कोई, जैसे ये यहाँ पर ये आपको दिखे ऐसे लाइंस बनी हुई नहीं दिखेंगी, वो आपको अपना दिमाग लगाना और उससे सोचना है। तो यहाँ देखो जैसे ये आपका रूलर है, उसमें ये देखो यहाँ इस पॉइंट से लेकर ये जो यहाँ पर अब आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर इस पॉइंट से लेकर अगर आप ऐसे जाओगे, साथ के साथ जाते रहो जाते रहो, यहाँ पर ये फिफ्टीन और उससे भी आगे, ठीक है, यहाँ तक, तो ये आपका क्या आ जाएगा, लाइन सेगमेंट का ये एग्जाम्पल है। तो हम यहाँ पर लिख लेंगे साइड्स ऑफ रूलर, साइड्स लिख दो या एज लिख दो, साइड्स ऑफ रूलर। ठीक है, और इसके अलावा हम क्या लिख सकते हैं, जैसे आप, मैं आपको दिखा देती हूँ, हम्म, कोई जैसे, जैसे मान लीजिए कि एक बुक है मेरे पास, ठीक है, आप ये बुक जो भी है, जैसे यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो ये इस पॉइंट से लेकर, इस पॉइंट से लेकर अगर आप यहाँ देखोगे इस पॉइंट तक, ठीक है, तो ये भी आपकी क्या है, ये भी क्या बनेंगे, लाइन सेगमेंट्स होंगे। तो इसका नेम क्या आ जाएगा, साइड्स ऑफ नोटबुक।
नोटबुक लिख दो, ठीक है। आपको एग्जाम्पल ही देने, देखो साइड्स ऑफ नोटबुक लिख दो, sides of door, sides of door, ठीक है। इसके अलावा भी आपके पास बहुत सारे हो सकते हैं, वो आपको थोड़ा ना अपने रियल लाइफ में इधर उधर से कहीं आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा। जैसे आप ये देखो, मैं आपको ये बता देती हूँ, जैसे आपकी बेड शीट्स होती हैं, ठीक है। आप ये देखिए, जैसे मान लो कि ये बेड शीट है, ठीक है, अभी है तो नहीं कि मैं आपको यहाँ ऐसे दिखाऊं, आप एज्यूम कर लो कि ये बेड शीट है, ठीक है। अब बेड शीट में यहाँ, यहाँ से लेके यहाँ तक ये साइड होगी इसकी, ये भी क्या है, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, तो ये भी क्या है, लाइन सेगमेंट, ठीक है। अब बेड शीट आ जाएगी, और क्या आ जाएगा, जैसे मान लो कि आपका फ्लोर है, ठीक है, जैसे फर्श पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपके फर्श पे भी जैसे मान लो आपका रूम है, तो एक पॉइंट से लेकर दूसरे पॉइंट तक ये भी सारे क्या बन जाएंगे, लाइन सेगमेंट्स। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, आप रियल लाइफ में से उनको ढूंढें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपने क्या क्या सोचा है, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you so much. ये जो वीडियो है इसकी प्लेलिस्ट का लिंक और इनकी जो पीडीएफ है, पीडीएफ का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगी, ठीक है, आप वहाँ से उसकी हेल्प ले सकते हैं। Thank you so much.